फिल्म की शिवाद में साना नाम की एक लड़की का इंटर्व्यू दिखाया चाहता है साना की बेन एक गी में सबकी फेवरेट यही पसंदेदा थी मगर एक साल पहले वो कहीं काई भोगई जिसके बाद एजनसी ने साना को चुर लिया उसकी बेन के जगा लेने के लिए और बस तबी से साना सबकी फेवरेट बनने के लिए काफ़ी मेनद कर रही है तेरब अगली दिन उसकी आँख समंदर के किनारे एक आइलेंड पर कुलती है साना के लिए जैसे यां करीब 20 लड़क्यों को इतन निम से जागता वट देते इन मेंसे किसी को भी नहीं पता कि वो यहां कैसी और का बागई ये सब लड़कें भी साना के लिए तरह उस एजनसी के लिए काम करती है इससाना को यहां उसके दोस्ते मिलती है जिसका नाम एरेना होता है और अभी दोनर मिलकर यहां आपने साथ काम करने वरी लड़कियों को पैच्या लेती है जैसे के लीडर साथ ही इन सबी लड़कियों के गली में मैटल का एक कॉलर लगा हुआ नहीं देर में एक लड़का अ हो साथ कार्स चुपे हुए सुबर साथ बज़े से आप लोगों को वो कार्स डूड़ने में लड़ जाना है और शाम के साथ बचते ही एक लड़ जो कि दरह से एक गेम खिलने की जगह है वहां पर पहुंच जाना है वहां अब सभी की बीच कार्स गेम खेली जाए और जो हार जाएगा उसे इस गेम से निकाल दिया जाएगा अब सभी की बैग में अपना अपना मुबाइल है जिसके इंडर सभी कार्स की लोकेशन डाली हुए है मतलब कि कार्स का पता कि कौन सा कार्ड केतर है ताके कार्स अब सभी को असानी से मिल जाएए जो भी आखित तक इस जिस गेम को जिए जाएगा, उसे इस मुल का सबसे फेवरिट बना दिया जाएगा, इन्हें जीसे सब लोग पर सेंड करेंगी, जिसके बाद उसे इनाम मिलेगा, जिसके बाद इनाम मिलेगा, जिसके फोरंग बाद वो अवास करने लगता है, और पर तभी अच्छानक उस ल कॉलर में जहर का इंजेक्शन लगाया हुआ है, जो हमारे बिटन दबाते ही उस इंसान में चला जाएगा, जिससे इसके मौत हो जाएगी, तो यहां से भादने का तो बिल्कु भी मत सोचना, अब यह जानकर सारी लड़कां काफी कह जाती है, और समझ जाती है, कि अमें ज स्टैप मदर और एक है विच, जिनके विच एक ट्राइंगल की तरह गेम चलती है, जिससे प्रिंस अराता है स्टैप मदर को स्टैप मदर विच को और विज इन्स को हराती, जैसे यह लोग कार्ज के करेंगे, इन्हीं पता चल जाएगा कि कार्ज को काफी पास इखडे है, पिर शांगो गेम खिलने वाले जगह पर दो लोग आमने सामने आएंगे और अपना एके कार्ड आगे करेंगे, पिर उन तीन कार्ज के मताबिक मतलब प्रिंस, स्टैप मदर और विच में से जिसके पास भी विज वाला कार्ड होगा, मतलब कि सही वाला वो इस गेम को और पिर इन पॉइंट की मदद से ही इन आप्शन कार्ड को खरीज सकते हैं, अब साना मुबाइल निकाल कर देखती है कि उसके पास तो अबे सिर्फ दो ही पॉइंट सर इसके बाद गेम वोस्ट आखरी हसुर बताता है कि कोई भी इंडुस्री के साल लराई नहीं करेगा, मतलब कि जबर देखती इन दुसरी कार्ड शासी करने की कोशिश नहीं करेंगा, वरना उससे भी गेम से निकाल दिया जाएगा, मार कर, और इसे के साथ गोले चिलाकर वो सिंड्रेला गेम की शुरुआत कर देखता है, इसके बार सभी लड़का कार्ड टूरने के लिए आर अब जो लड़की पेछे बाग रही थी, वो उस लड़की को पकर ही लेती है, और उससे कार्ड शीने की कोशिश करती है, इससे तभी उस लड़की का कॉलर बचने लगता है, और वो मारी जाती है, इसके बाद गेम होस्ट उसकी मॉत का ऐलान करता है, और एक बार दिल सब क को बटाता है कि ऐसी मत करो एक दुस्य के साथ ना लड़ो तो ही अच्छा है इसके बाद अपाना उस लड़की के साथ आगे बढ़ने लगती है तब मुबाल में कार्टी करीब होने का बताया चाहता है तब भागर साना उस कार्ट को तहा देती हैं अगर ये कार्ट भी उस ल अब यहाँ वो समझ जाती है कि इस लड़की में मेरी अच्छाई का फाइदा उठाया है यह एक दोपके बास लड़की और पहले लड़की जो मरी थी वो भी द्रेसल इस चलाक लड़की के पीछी इसलिए भाग रही थी तकि अपने कार्स इससे वापिस ले सके तो इसमें उ वज़े से वो मायूस होगी थी मगर तभी उसे आप्शन कार्स याद आती है जिने वो पॉइंट के खरीज सकती है वो पना मुबाइल चे करती है तो उसके पॉइंट काफी बढ़कर एक अधार से भी ओपर चले देती जो एक हरानी वाली बार लेकिन इन पॉइंट से वो पांकिन कार्डी खरीब सकती है यो बाते दो कार्स काफी महंगे थी तो एरेना उसे कहती है कि अधरिटम चाहो तो कुछ कार्ड मुझसे ले सकती हो नगर साना मना कर देती है और उने पॉस से जड़िये वो प उप्ने कार्स हरेब लेती है तो चींसाथ बचते ही गेम एरि सब्सक्राइब करने लिए जाती है। अगली मेच में वो चलाक लड़की इसमें साना से कार्स जीने थी। वो और साना आमने सामने आती है। चलाक लड़की को पूरा यकीन था कि गेम को तु मैं ही जीतूगी। है लिकिन साना के पास तो कार्स ही लेकिन तब iterations लेकिन साना को उसी चलाईदे हूए ओसे कार्स पे दिये जाती है। दोनों 제सी अपने प्ने कार्स को आगे कर्ती है तो गेम होस्ट उन्हें ओप्छिन कार्स के बारेने बटाने लिए लिगता है। और क्योंकि साना में सारही पंकिन कार्स खरीदे थी तो वो सारे मैची खत्म करते रहती है। जिसके बाद आखे में उस चलाक लड़की के पास उसके सारे पांच कार्स खत्म जाते हैं। इसी वो ये गेम हार जाती है। वो रोना दोना तो बूर्ट करते हैं। मगर इसके अरीना भी एक लड़की से इस गेम को जे जाती है। और वो साना के साथ वले कमरे में आती है। दोनों कान लगा कर दिवार के जर्ये एक दूसरी से बाते हैं। अरीना उसे कहती है। हमें अब एक टीम की तरह काम करना चाहिए। कम अलग-अलग होकर इस आलंग पर कार्स और शाम होने पर उन्हें आपस में बाट लेंगे। राद में साना को एक सपना आता है जिसमें वो अपने बेहन को इस आलंग पर भागता हुआ देखती है। तब अगली सुबा गेम का दूसरा दिन शुरू हो जाता है। जह अब सिर्फ नो लग्या हैं जिन्दा बची थ लेकिन वो दूसरी लड़की उसका हाथ पकरकर उसके जयान नचा लेती है। और मदब करने की बदने में वो साना से वो कार्ड हासिल कर लेती है। मगर जब साना थोड़ा आगे बढ़ती है तो उसे वहां एक और कार्ड में जाता है। साथ ही वो दीखती है कि यहार जगा पर कैमरास लगे हुए। जब वो दुड़ा आगे जाती है तो उसे एक जगा एक लड़की भीषुश पड़ी मिलती है। जिसकी एक काफ खराबती है। वो दूस लड़की के बाद जाती है तो देखती है कि पानी की बोतल खाली हो गई थी। अब साना उसे अपनी बोतल स कोई एक गुफा बेचाती है। जहां की लड़की आकर लगड़ी से उस पर हमला कर देती है। और कहती है कि हम कोई कैमरा नहीं लगा हुआ। मैं तुम्हें मार कर तुम्हारे सारी कार्ट सांसिल कर लूगी। और किसी को पता भी नहीं चलेगा। कि गेम जीतने के लिए मै किसी भी हटते जा सकती है। जिसकी बाद वो अरेना पर दुबाया से हमला करके उसे नीचे गिरा दीती है। और वो उसे जान से माने ही वाली थी कि तब यह इसकी गली का कॉलर बशनी लगता है। जिए कि खुट की ही मौत हो जाती है। तब गेम होस्ट उसकी भी हमद का अक्सर जबों पर नहीं हैं। लेकिन इस आलन के चप्टे चप्टे पर हमारी नहीं से मड़ते ही एरीना उसके बैग से कार्स निकाल कर आगे बढ़ जाती है। इसके बाद शाम को सभी गेम वाले एरिया में पहुन जाती है। जहां साना के पास पंकिन के लावा मिदनाइट कार्ड भी थी है। अब पहला मैच अरीना का था एक दूसर लड़की के साथ। तब जाते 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 साना उसे अपने सारे कार्स दे देती है। तब अरीना उसे के पिए अगलने गेम में हार गई मतलब में मारे गई तो तो जब भी से अपने सारे कार्स पापी से पंकिन कार्ड था इसके बार दोस्य चाल में सामने वड़के एक नाइट कार्ड चलती हैं, जिनकी अरीna वेच कार्ड, जिदे गेमोस उस लड़की को कहता हैं, तौम गेम हार गई हुएं, तौके एकसी कार्ड्ड को नहीं, इसके बार इस लड़की को मार दिया चाता हैं, औ करताती कुछ है और सामने कोईपार काड लाए है जड देंग साना अपना मिडनाइट वाला कार्ट रग देठी थी दूस्में खरीड़ थी तो लाइट यू लगईिधि इसे घर मार दिया जाता है जितके साना गेम लिई allem जाने की बाद definitely कहती है कि मैंने आलम में एक जगा प्रिप 10 कार्स देखी है तो कल हम एक साथ होकर उजगा पर कार्स केने जाएंगी अब यहां साना काफी परेशान थी वो अरीना को कहती है कि मुझे ये किकर सता रही है कि एक वक्त ऐसा भी आएगा जिब हम दोनों ही एक दुसरे की आमने सा जाता है जहां अब से चार लड़किया ही जिन्दा बची थी तब प्लैन के मताबिक अरीना और साना उस दस कार्स वरे जगा पर जाने लगती है जहां वो लड़की जिसकी आँख खराब थी वो भी उनका पीछा करें दोनों जगा पर जाकर बीचती है कि यह बैस नहीं बल कंचार जाता ही जिस्तुरा इस दुराल इस लर्गी की आं कि अगे प्ट्टे गे जैतीuy तब आ इरेना उसकी पट्टे खा कर उसका मशाद क बनाने लगती है शौ नई परे ने के लिए आईरेना के पीछे बागती है और और से नहीं यूड़कर रहनी लगती है उसने कि उ लड़की को यहां पसा दिया था ये इसमें मुझे चूट हो जा दिये हैं। जिसे उस लड़की का कॉलर भी बचने लगता है। और बगार किसी वज़े से ही उस बैचारी की मौत हो जाती है। जिसके बाद अरेना उठती है। और साना से कहती है। मानती हो तुम अच्छी हो या तिसके बचे लड़की भी आती है। जो इन सबहलाद की वज़े से दिमाग से पागल हो गई थी। वो अरेना की कार्ज चीन कर पहार की दरब जाने लगती है। और वहां से सारी कार्ज वो समंदर में पहेंग देती है। जिसके बाद जब वो रो रही थी तो खुद भ लड़कीं को गिरा देती हूं। इसके बाद मैं इस गेम को जीजाओंगी। इस सोच के बाद जैसे वो साना को छोड़ती है तो वो दुनों नीचे समंदर में गेर जाती है। मगर शाम को हम दिखते हैं कि साना मरी नहीं है बलके वो जिन्दा है। खुद भी उस लड़की सना को पुछ अच्छी बाते बूंकर फोरण यह मर जाती है। इस सप्ते हैं कि मैंने तुमारी बहन को भी मारा था और तुमारे साथ दि अच्छा जिसके बाद अरीना की भी मौत होचा थी और इस गेम में सिर्फ साना ही बची थी वो पूछती है कि मैच के बगारी आपने अरीना को क्यों माता है इसका गेम होस्ट कहता है कि पिछले साल वो सिंडरला गेम में जीत थी और फाइनल मैच यह आखरी गेम में उसमें तुम्हार क्यामरास की मदब से रिकाड किया जाता है और लोग पैसे देख रही शो को देखते हैं जिसके बाद इन पैसों को सबी प्लेयर्स की कुभियों के हिसाप से पॉइंट में बदाल दिया जाता है जिससे साना शुरू से ही यहाँ पर हर किसी की मदद करने की कोशिश कर रही जिससे वो सब दिखने वलों के सेवर्ट बन गे थी और यही वज़ा है कि उसके पॉइंट इतने तेजी से बढ़ रही जिसके बाद टेवी होस्ट को चेरवन की तरफ से आउडर मिलता है कि साना को एक आखरे गेम खेलनी होगी मतलब के फाइनल जिस सुन साना कहती है अब बनने के लिए जिसके लिए गेम उसे अपने बेहं के ऐ की एझन अपार्ईभरत गे लिए, मुशु साना की सारे कार्ज उसे लेकर गेम चेर लिए जीन जाता है, कि वो द्रसल एक खुर्स लड़कि थी जिए जबिलकुर भी ऊहीं चाहती थी कि उसकी बवनी के लिए ताना जो गोई है कि उसे कोई परवार नहीं है कि सामने वले से उसका क्या रिष्टा है। जिसकी बार दोनों बेहनों को आखरे फाइनल मैच के लिए एक दुसरे की आमने सामने करा कर दिया जाता है। ämäदीया आने से पहलए कि साना बीस आउपश्ण कार्ड खरीदा होता है। मगर वो कौन सा था ये अब हमें नहीं दिखाया जाता। लेकिन उसे कार लाकर दे दिया जाता है। साना के बेन के बेन अपने कार्agarज में सी एक कार्ड चिलाती है और ये कार्ड था ग्लास कार्ड जब एक सोरन गेम उस्ट कहता है कि साना का कार्ड जीद गया है यक्योड ग्लास कार्ड असरमें सबसे केमपी और खास है जो हर कार्ड को भरा सकता है और इसे खरीबने के लिए 80,000 पौइंच रखते हैं कि आज तक इस गेम में किसी के भी नहीं हुए थे और ये पहली बार हुआ था कि किसी ने उस कार्ट को खरीदा इन्हें साना ने कि पब्लिक इने गेम देखने वाले सारी लोग उसके साथ है उसे खुब पसंद करे हैं और उसका साथ दे रही है वज़ा सिर्फ एक ही है उसकी अच्छा है तब साना के बेन रोते रोते यहां से भाग जाती है मगर फिर भी उसकी मौत हो जाती है इसके पास साना भी यहां से चली जाती है गेम होस्ट उसके पास आता है कहता है तुम इस साल की सिंडरेला गेम की विनर हो मतलब कि तुम इस गेम को जीट के लो जो कहकर वो उसे इनाम देता है यहीं आवार्ड, साना आवार्ड लेकर रोने लगती है और पाने में चले जाती है तब उसके पीछे बीचे गेम होस्त भी आता है और उसे पूछता है कि गेम जीट के तुम्हें कैसा लग रहा है तुम सब की फेवर्ड बन दे हो तुम्हारे लाकों फैन्स तुम्हें देख रहे हैं जरा इनकी तरफ देखो तब साना कैमला की तरफ देखर सिर्फ अपने फैन्स के लिए मस्कुराने लगती है जितके अंदर से वो काफी दुखी थी हमें इस पियम से ये सबक मिलता है कि हमें हमेशा अपने से जदा दूसरों के बारे में सोचना चाहिए बेशब हम कितने बड़ी मुसीबत में क्यों ना हो चिब्धि अगर हम अच्छी होंगे हमारा दे दूसरों के लिए साफ होगा तो हमारे साथ भी अच्छा होगा हम आगे बढ़ेंगे किस नदी हमारे साथ भी जैसे साना के साथ हुआ उसने हमेशा सबके साथ अच्छा किया जिसके बाद आखे में उसके साथ भी अच्छा हुआ उसे इनाम मिला और जिनने दोसरों का बुरा सोचा उनके साथ बुरा ही हुआ तो हमें हमेशा पॉजिटिव रहना चाहिए हमेशा अच्छा सोचे और सब के साथ भी अच्छा करें और मेरे इसी मेसिज के साथ ही यह कहाने इदर ही खत्म जाते